सबसे लोकप्रिय नेविगेशन ऐप गूगल मैप्स का इस्तेमाल आप भी जरूर करते होंगे, लेकिन मोबाइल में लोकेशन ऑफ करने के बाद भी गूगल आपके लोकेशन को ट्रैक करता रहता है, जिसको लेकर अब दिग्गज कंपनी गूगल को एक बड़ा झटका मिला है। बिना इजाजत के यूजर्स की लोकेशन ट्रैक करने के एवज में अब गूगल को 32 अरब से ज्यादा का हर्जाना देना होगा। इतना ही नहीं, गूगल के लिए अलग से पॉलिसी लाने के बारे में सोचा जा रहा है। अमेरिका में लोकेशन ट्रैकिंग केस में ये सब तय किया गया है। नमस्ते, मैं हूं ऋषभ कांत, आप हैं manchh पर। दरअसल अमेरिका के 40 राज्यों ने बड़ी टेक कंपनी गूगल पर कार्रवाई करते हुए भारी भरकम जुर्माने का ऐलान किया है, क्योंकि ऑनलाइन पहुंच का फायदा उठाकर गूगल यूजर्स की इजाजत के बिना उनकी लोकेशन ट्रैक करता रहता है और उसका इस्तेमाल पर्सनल गेन के लिए करता है। लेकिन अब गूगल को इस मामले में ट्रांसपेरेंसी लानी होगी, उसे लोकेशन डेटा को लेकर यूजर्स को जागरूक करना होगा और उन्हें बताना होगा कि वो उनके लोकेशन डेटा का वो इस्तेमाल कर रहा है और किस वजह से वो कर रहा है। अगर यूजर्स लोकेशन ट्रैकिंग की इजाजत नहीं देंगे तो गूगल ऐसा नहीं करेगा। एक्सपर्ट्स के मुताबिक टेक कंपनी गूगल की कमाई का ज्यादातर हिस्सा लोगों की पर्सनल डिटेल्स के जरिए ही आता है। लोग अपने ब्राउजर में क्या खोजते हैं और किन ऐप्स का यूज करते हैं, ऐसी सभी जानकारी गूगल के पास रहती है। इस डेटा के जरिए लोगों को उनकी पसंद का कंटेंट और ऐप्स आपकी स्क्रीन पर दिखने लगते हैं। ऐसे में लोगों का डेटा प्राइवेसी पर बहुत बड़ा सवाल उठता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि ये अब तक का सबसे बड़ा प्राइवेसी समझौता है। इससे पहले भी साल 2018 में गूगल पर लोगों का पर्सनल डेटा चुराने का आरोप लगा था, जिसकी जांच शुरू की गई। मिशिगन के अटॉर्नी जनरल के ऑफिस ने इस मामले पर जानकारी देते हुए बताया कि 40 राज्यों ने गूगल पर यह कार्रवाई लोकेशन ट्रैकिंग केस में की है। इसमें यह पता चला है कि यूजर्स के सेलेक्ट ना करने के बाद भी कंपनी ने लोगों के लोकेशन को ट्रैक करना जारी रखा। इस खुलासे को गंभीरता से लेते हुए भारत सरकार भी पूरी तरह से अलर्ट हो गई। इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि प्रस्तावित डिजिटल डेटा सुरक्षा बिल इस तरह की हरकतों पर लगाम लगाएगा। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि किसी भी प्लेटफॉर्म या इंटरमीडियरीज की तरफ से इस तरह का काम किया जाने पर उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। और भारत सरकार प्रस्तावित डेटा सुरक्षा कानून में तमाम ऐसे प्रावधान करने जा रही है जो यूजर्स के डेटा की सेफ्टी के लिए मील का पत्थर साबित हो सकता है। अब ये को-, सभी कोशिशें मिलकर हमारा डेटा कितना सेव कर पाएंगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। ये स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें।